Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं arbi ke patte ki sabji बनाई हूँ। खाने में बहुत ही टेस्टी है और देखने में भी दिख रहा है ना बहुत ही टेस्टी। तो इसे बनाने के लिए मेरे पूरे वीडियो को ध्यान से देखें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए सब्जी बनाती हूँ। तो सबसे पहले पत्ते को अच्छे से धो लें। इसके बाद इसे पलट कर इसकी डंडी को निकाल देना है। तो ये देखिए, इस तरह से इसे पलट लें। इसके बाद डंडी को काट लें और थोड़ी दूर मोटी सी डंडी है उसे काट कर निकाल लें। ये देखिए वीडियो में जैसा दिख रहा है इस तरह से निकाल लें और ये तैयार है। इसी तरह सारे पत्तों की मोटी सी डंडी को निकाल लेना है। तो सारे पत्तों से डंडियाँ निकाल कर इसे तैयार कर लें। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, तो उसे ज़रूर से चेक करें। और अब एक बड़े से बाउल में तीन चौथाई कप बेसन लें। इसके बाद इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करें। सबसे पहले अजवाइन को हाथों के बीच में मलकर डालें। इसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट डालें, हल्दी का पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया का पाउडर डालें। इसके बाद गरम मसाला का पाउडर डालें, थोड़ा सा amchur डाल दें। अगर amchur अवेलेबल नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। नमक डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो अब इसे मिक्स करें। इसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका थिक सा घोल तैयार करना है। एक बार में बिल्कुल भी ज़्यादा पानी ना डालें। मिक्स करते जाएं। इसके बाद चम्मच को हटा दें। इसे विस्कर से विस्क कर लें। इससे बेसन थोड़ा हल्का हो जाएगा। तो अच्छे से विस्क करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी सेट करें। थोड़ा सा पानी डालें, मिक्स करें और ये देखिए इस तरह का गाढ़ा घोल तैयार कर लें। और अब एक arbi ke patte को इस तरह से फैला लें और उस पर बेसन को डालकर इस तरह से एक पतली सी लेयर लगाएं। वीडियो में देखते जाएं। इस तरह से पत्ते के ऊपर बेसन का एक पतला सा लेयर लगा लें। इसके बाद इसके ऊपर एक पत्ता रख लें, ये देखिए, और इस पर भी बेसन के घोल का एकदम पतला सा लेयर लगाएं। अच्छे से फैला लें और अब पत्ते को अच्छे से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते जाएं और हल्का हल्का बेसन लगाते जाएं ताकि ये अच्छे से चिपका रहे। इस तरह से वीडियो में देखते जाएं और ये देखिए ये तैयार है। इसी तरह सारे पत्तों को फोल्ड करके तैयार कर लेना है। आप एक बार arbi ke patte ki sabji मेरी तरह ज़रूर बनाएं और जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं उन्हें तो ये सब्ज़ी बहुत ही पसंद आने वाली है। तो अपने घर में आप ज़रूर बनाएं और आपकी सब्ज़ी कैसी बनी ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं।
ये देखिए, इस तरह से सारे पत्तों को तैयार कर लें। गैस पर मैं एक बर्तन में पानी गर्म की हूँ और उसमें स्टैंड लगा दी हूँ। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो कोई भी कटोरी रख सकते हैं, उस पर एक प्लेट रख लें या फिर जाली की छन्नी, सेपरेटर कुछ भी रखें, उस पर पत्तों को रख कर ढक दें। लो फ्लेम पे आठ से दस मिनट तक स्टीम होने के लिए छोड़ दें। और जब तक पत्ते स्टीम हो रहे हैं, सब्जी के लिए मसाला तैयार कर लें। तो यहाँ पे सरसों मैं डाली हूँ ग्राइंडर जार में, टमाटर डालें, प्याज डालें, अगर तीखा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च डाल दें, थोड़ा सा पानी डाल दें और इसका फाइन पेस्ट तैयार करें। और ग्राइंडर जार में पीसने के बाद ये देखिए मसाला तैयार है। तो अब पत्तियों को चेक कर लिया जाए। दस मिनट तक स्टीम करने के बाद ये देखिए पत्ते अच्छे से पक गए हैं। तो फ्लेम को बंद कर दें और इसे निकाल लें। दोनों साइड पत्ते अच्छे से पक गए हैं। और ये देखिए पत्ते ठंडे हो गए हैं तो इसे काट लें, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर इसकी सब्जी बनाना है। ये देखिए ये अंदर तक अच्छे से पका हुआ है। और अब बेसन का जो घोल हमने तैयार किया था इसमें चावल का आटा मिक्स करें और एक पतला सा घोल तैयार करें। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर पतला सा घोल तैयार करें। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह का घोल तैयार कर लें और अब गैस की ओर चलें। गैस पर तेल गर्म करें और ये जो घोल हमने तैयार किया है इसमें पत्ते को डालें और अच्छे से डिप करके इसे तेल में डालकर डीप फ्राई करके निकालना है। ये देखिए इसी तरह से सारे पत्ते को डालकर अच्छे से डीप फ्राई करें। ये देखिए कढ़ाई में मैं सारे पत्तों को डाल दी हूँ और अब इसे पलट पलट कर गोल्डन करके निकाल लेना है। फ्लेम को मीडियम पे रखें और इसे गोल्डन करके निकालें। और कुछ देर पकाने के बाद ये तैयार है। तो इसे इतना ही पकाएं, इसे एक एक करके निकाल लें। और अब सब्जी बनाने के लिए तेल गर्म है तो इसमें मेथी के दाने, सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ते को डालकर पका लें। मेथी के दाने पक गए हैं तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालें। मिक्स करते हुए इसे कुछ सेकंड भूनें। फ्लेम को इस टाइम पे एकदम लो पे रखें क्योंकि हमें इसमें सूखे मसाले ऐड करना है। तो हल्दी का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर डालकर मिक्स करें। दस सेकेंड तक भुनने के बाद इसमें तैयार मसाला पेस्ट डाल दें। इस तरह से सब्जी बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मसाला पेस्ट डालने के बाद अच्छे से मिक्स करें और अब ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी डालकर इसमें डालें, मिक्स कर दें। नमक डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग।
मिक्स करें। इसके बाद लो फ्लेम पे इसे ढक देना है और कुछ कुछ देर पर चलाते हुए मसालों से तेल बाहर आने तक पकाएं। और ये देखिए 12 से 15 मिनट तक मैं इसे लो फ्लेम पे भूनी हूँ, मसालों से तेल बाहर आ रहा है। तो इसमें एक अच्छा सा स्टर देने के बाद फ्लेम को मीडियम पे करके एक दो मिनट तक और भूनें। और अब दो तीन मिनट तक भूनने के बाद मसाला तैयार है। तो ग्रेवी के लिए पानी डालें। एक बार में सारा पानी ना डालें, ध्यान रखें एक बार में ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसमें लम्स पड़ सकता है। तो पहले थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इसे मिक्स करें। मिक्स करने के बाद इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी डालें। अगर ग्रेवी थोड़ा थिक चाहते हैं तो पानी थोड़ा कम डालें। मैं इसमें डेढ़ कप पानी डाली हूँ। मेजरिंग कप से डेढ़ कप पानी डालने के बाद इसमें एक चम्मच इमली का पल्प डालें और कसूरी मेथी डाल दें, मिक्स कर दें। इसके बाद इसे ढक दें, कुछ देर तक पकने दें। तीन चार मिनट तक ग्रेवी को बॉयल करने के बाद मैं लिड हटा रही हूँ और ये देखिए ग्रेवी कितना टेस्टी दिख रहा है। तो इसमें एक अच्छा सा स्टर देने के बाद फ्लेम को बंद कर दें। अगर आपको तुरंत खाना है तो इसमें पत्ते को डालकर एक बॉयल आने दें। अगर आपको बाद में खाना है तो इसमें पत्ते को डालकर बिल्कुल भी ना छोड़ें। तो हमारा ग्रेवी भी तैयार है और पत्ते भी तैयार है, तो इसे सर्व कर लेती हूँ। तो एक बड़े से बाउल में ग्रेवी को निकाल लें और ये देखिए ग्रेवी दिख रहा है ना, एकदम मछली की ग्रेवी की तरह। और अब इसमें तैयार पत्ते को डाल दें। इसे कसूरी मेथी से गार्निश करें। तो मछली के टेस्ट में arbi ke patte को आप घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।